सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे। दोस्तों आज की ये वीडियो जो है बहुत ही गजब की होने वाली है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आती रहती है कि वो जो है अपने मैसेज को हाइड करना चाहते हैं, जो आपके लोकल मैसेज होते हैं उनको हाइड करना चाहते हैं, लेकिन वो नहीं कर पाते हैं, क्योंकि दोस्तों ऐसा किसी भी ऐप्स में फीचर नहीं दिया जाता है कि आप अपने मैसेज को हाइड कर पाओ। लेकिन दोस्तों आज मैं आपको एक तरीका बताऊंगा जिससे आप अपने किसी भी जो है पर्सनल नंबर का मैसेज को हाइड कर सकते हो। यदि किसी के नंबर से मैसेज आता है, अगर उस नंबर का आप massage hide करना चाहोगे तो इस वीडियो को देखने के बाद आप बड़ी आसान तरीके से अपने किसी भी पर्सनल व्यक्ति के नंबर को हाइड कर पाओगे। तो चलिए दोस्तों, कैसे करना है इस वीडियो में पूरी जानकारी मिलेगी। उससे पहले यार छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि इस चैनल पर इसी तरीके की जानकारी मिलती रहती है। तो चलिएगा इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको किसी भी पर्सनल व्यक्ति के मैसेज को हाइड करने के लिए एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा, जिसको मैं बाद में बताऊंगा कि कैसे डाउनलोड करना है। उससे पहले आप ये देख लीजिए कि इसकी सेटिंग कैसे करना है। तो इसकी सेटिंग करने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा और उसके बाद क्या करना पड़ेगा, इस एप्लीकेशन को ओपन करना पड़ेगा। जैसे आप इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो इस तरीके से ये ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर ये कुछ टाइम लेगा, यहाँ पर स्कैन करने के लिए आपको ओके कर देना है। और जैसे आप इसको ओके कर दोगे तो यहाँ पर ये कुछ स्कैन करेगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको मैसेंजर पर क्लिक करके आप, आपको सेट डिफ़ॉल्ट पर क्लिक कर देना है। अब सेट डिफ़ॉल्ट पर क्लिक करके फिर से आपको मैसेंजर पर क्लिक करना है ऊपर वाले पर, और फिर से सेट एज डिफ़ॉल्ट पर क्लिक करना है। अब दोस्तों ये थोड़ा स्कैन करेगा, जितने भी मैसेज आपके फ़ोन में होंगे सारे के सारे यहाँ पर स्कैन कर लेगा कुछ ही सेकंड्स में। जैसा कि यहाँ पर देख पा रहे हो कि ये स्कैन कर चुका है और अभी आपके पास एक ऐड आ चुकी है। तो इस ऐड को आपको कट कर देना है, सिर्फ एक बार ये ऐड आती है। तो जैसे इसकी ऐड को आप कट कर दो कर दोगे तो इस तरीके से यहाँ पर आ जाएगा। अब दोस्तों किसी भी पर्सनल व्यक्ति के आपको अगर मान लीजिए मैं यहाँ पर इस वाले नंबर को हाइड करना चाहता हूँ, इस नंबर के मैसेज को हाइड करना चाहता हूँ, तो इसी पर आपको लॉन्ग प्रेस करना है। आप भी इसी तरीके से किसी को भी हाइड करने के लिए लॉन्ग प्रेस करेंगे और यहाँ पर जो थ्री डॉट दिख रहे हैं, थ्री डॉट पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप थ्री डॉट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है ऐड टू प्राइवेट बॉक्स, तो इस पर क्लिक कर देना है और ऐड पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर दोगे तो ये नंबर जो है आपका मैसेज जो है ये प्राइवेट बॉक्स में चला जाएगा। तो दोस्तों इन प्राइवेट बॉक्स के मैसेज को आपको देखने के लिए करना क्या पड़ेगा, यहाँ पर जो ये वाला ऑप्शन दिख रहा है इस पर आपको आ जाना है और नीचे जाना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा प्राइवेट बॉक्स का। तो यहाँ पर देख पा रहे हो प्राइवेट बॉक्स लिखा हुआ है, तो इसी पर आपको टैप करना है। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको पासवर्ड बना लेना है। तो यहाँ पर चार अंकों का मैं पासवर्ड बना लेता हूँ और फिर से आपको दोबारा से वही पासवर्ड डाल देना है। जैसे डाल दोगे तो यहाँ पर आप ईमेल डाल सकते हो या फिर आप स्किप पर क्लिक करके स्किप कर सकते हो। उसके बाद ओके कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर ये न, यही वाला जो नंबर है, यही मैसेज आपने वहाँ से जो है हाइड किया था, तो ये मैसेज यहाँ पर आ चुका है। तो इस तरीके से आप दोस्तों फिर से यहाँ पर आकर के थ्री डॉट पर आकर के इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप फिर से जो है प्राइवेट बॉक्स में आकर के अपना पासवर्ड डाल करके वही वाला मैसेज देख सकते हो, यानी कि हाइड हुए मैसेज देख सकते हो। दोस्तों इस तरीके से आप किसी भी पर्सनल व्यक्ति के मैसेज को हाइड कर सकते हो और उनको देख सकते हो। दोस्तों इस एप्लीकेशन के डाउनलोड करने का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से जाकर के आप प्ले स्टोर से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो, उसके बाद इसको ओपन कर सकते हो।